Hello traders, welcome to Trendline Stocks once again today. देखिए, एमपी बिरला ग्रुप की एक बहुत ही अच्छी और फ्लैगशिप कंपनी के बारे में ये वीडियो लेके आया हूं, जिसका नाम है Birla corporation limited. Cement sectors के अंदर ये कंपनी कामकाज करती है और इनके जो Q2 results आए हैं उसमें इस कंपनी के प्रॉफिट्स में 90% तक का जंप देखा गया है। और क्योंकि डिमांड जो है बहुत जबरदस्त तेजी से बढ़ती जा रही है कंस्ट्रक्शन सेक्टर में, गवर्नमेंट के जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं वो भी ओपन होते जा रहे हैं, जिसकी वजह से ब्रोकरेजेस हाउसेस ने बिरला कॉर्पोरेशन लिमिटेड में बहुत ही ऊपर तक के TARGETS दे दिए हैं। आपको पूरी जानकारी दे रहा हूं। सबसे पहले इनका प्रॉफिट एंड एबिटा दिखाना चाहूंगा, उसके बाद में क्या कुछ कह रहे हैं ब्रोकरेजेस वो TARGETS आपको दिखाता हूं एक आर्टिकल में। देखिए, यह है प्रेस रिलीज फिफ्थ ऑफ नवंबर 2020 की, जो एमपी बिरला ग्रुप की इस कंपनी ने नोटिफाई करी है एक्सचेंजेस को। Birla corporation registers highest ever quarterly EBITDA and cash profit in Q2 FY21, net profit up 88.6%, 88.6% to be very precise. इनका देखिए नेट प्रॉफिट के अंदर इजाफा हुआ है इस क्वार्टर के रिजल्ट्स में। दिखा रहा हूं देखिए आपको, बेसिकली एक बहुत बड़ा कारण है उसका कि क्यों ऐसा हुआ है। Birla corporation limited has continuously focused on cost rationalization and managed to bring down expenses for the September quarter by as much as 4% compared with the same period last year. 4% की कटौती करी है इन्होंने अपने एक्सपेंसेस में, अगर आप उसको कंपैरिजन करेंगे लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर से। The company was able to substantially rationalize power, fuel, finance cost while scaling back discretionary expenditure such as on advertising and marketing. Marketing and advertising के ऊपर खर्च कम करके power, fuel and finance cost को कंपनसेट किया गया है। उसके बाद देखिए आगे लेके चलता हूं आपको, बेसिकली रेवेन्यूज के ऊपर बात करेंगे तो क्वार्टर टू एफ वाई ट्वेंटी वन में एक हजार छह सौ पिछहत्तर करोड़ का रेवेन्यू कंपनी ने बेसिकली क्लॉक किया है, जो 1.7% अप है पिछले साल के इसी क्वार्टर से, यानी कि Q2 FY20 से, जिसमें 1646 करोड़ का रेवेन्यू था। एबिटा की अगर बात करें तो 403 करोड़ का एबिटा है इनका, 21.7% अप है ईयर ऑन ईयर के बेसिस पे, क्योंकि पिछले साल इसी क्वार्टर में 332 करोड़ रुपए के आसपास का एबिटा था। कैश प्रॉफिट की बात करेंगे, देखिए लगभग 328 करोड़ यहां पर इनको कैश प्रॉफिट हुआ है, जो 43.2% ऊपर है और पिछले साल दो सौ उनतीस करोड़ ही ये था। नेट प्रॉफिट अगर बात करें हम लोग पैट की तो एक सौ छियासठ पॉइंट छह दो, यानी कि 167 करोड़ आप कह सकते हैं इसको प्रॉफिट हुआ है कंपनी को, नेट प्रॉफिट जो 88.6% अप है ईयर ऑन ईयर के बेसिस पर, क्योंकि पिछले साल मात्र 88.34 करोड़ ही इनको प्रॉफिट था। ये बेसिकली डिफरेंस आया है इनकी समरी के अंदर, प्रॉफिट समरी के अंदर, जो बहुत ज्यादा शानदार है और इसकी आगे की ग्रोथ ट्रैजेक्टरी भी इसी चीज के ऊपर डिपेंड करती है। अब देखिए कंपनी की कमेंट्री क्या आती है यहाँ पर, बेसिकली जो ग्रोथ ट्रैजेक्टरी बता रही है। देखिए जो रिकवरी यहाँ पर इकोनॉमी में होती जा रही है उसी को देखते हुए यहाँ पर इनका Birla corporation has decided to bring back on track its 250 crore capex project. Capex plan जो है इनका 250 करोड़ का एक प्लांट ये लोग लगाने जा रहे हैं नया कुंदनगंज में, जो रुक गया था मई के अंदर because of uncertainties over the cement consumption and जो लॉकडाउन था, और उसको ये बेसिकली अब वापस से एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं। मोर ओवर एक और चीज इन्होंने बताई है, the company's factory under construction at Mukutban in Maharashtra is expected to be commissioned in September 21. Its construction was delayed due to the lockdown imposed in March and the labor shortage that followed even after restrictions were removed. The window for tax incentives for the factory has been extended by the government of Maharashtra by 18 months till September 2022. इसमें देखिए क्या ये लोग बता रहे हैं कि महाराष्ट्र के मुकुटबन में एक अंडर कंस्ट्रक्शन प्लांट है इनका, जिसका काम रुक गया था और उसके ऊपर भी देखिए वापस से काम शुरू हो गया है और सितंबर 2021 में वो कमीशन हो जाएगा। और देखिए सरकार की तरफ से टैक्स इंसेंटिव्स मिलते हैं, उसको भी सरकार ने 18 मंथ्स के लिए बढ़ा दिया है, यानी कि यहां पर डबल फायदा होता हुआ कंपनी को नजर आ जाएगा। तो देखिए इस तरीके से कंपनी अपने रुके हुए प्रोजेक्ट्स को और कैपेक्स को वापस से एग्जीक्यूट करने में बिल्कुल लग गई है और एक तरह से आप ये कह सकते हैं कि बहुत शानदार ग्रोथ ट्रैजेक्टरी की आती हुई आपको दिखाई दे सकती है। After 89% jump in Q2 net, brokerages see 70% upside in the cement stock. देखिए सीमेंट, इस सीमेंट स्टॉक के अंदर 70% तक की तेजी देखने को मिल सकती है SHARE PRICE में। Analysts have raised price targets for Birla Corporation after the company on Thursday posted 88.6% year on year growth in consolidated net profit at 166.62 crore, mainly on account of the company's cost rationalization in initiatives and a better than expected recovery in cement demand. जो मैंने अभी आपको बताई है कि कंपनी ने अपने खर्चे कम किए हैं और बहुत जल्दी रिकवरी देखी गई है सीमेंट सेक्टर में, जिसकी एक्सपेक्टेशन नहीं थी, लेकिन उससे भी अच्छी रिकवरी यहां पर आती हुई दिखाई दी है। आगे आपको लेके चलता हूं, देखिए यस सिक्योरिटीज जो है, देखिए उन्होंने इसका जो प्राइस टारगेट है वो बढ़ाकर 1108 रुपए कर दिया है, यानी कि 72% इन्होंने बढ़ा दिया है प्रीवियस क्लोज के। अगर आप देखें 643 का जो इसका प्रीवियस क्लोज था, यानी कि प्रीवियस क्लोज की मैं बात कर रहा हूं, ये आर्टिकल है सिक्स्थ ऑफ नवंबर 2020 यानी आज का, तो ये बात कर रहे हैं कल के, यानी कि 5 तारीख की क्लोजिंग प्राइस के हिसाब से। देखिए एक और बेसिकली ब्रोकरेज फर्म है, उनका क्या कहना है इलारा कैपिटल का, कि Elara Capital sees over 30% upside in the stock with a revised price target of 850 rupees, earlier 782. The brokerage believes strong participation of retail, rural and individual house buildings IHB segments and higher government spend on infrastructure to support healthy demand in the company's key markets in North, East and Central India. North East and Central India के अंदर ही देखिए इस कंपनी की पकड़ है और यहां पर बहुत स्ट्रांग पार्टिसिपेशन रहने वाला है retail, rural and IHB segments का, जिसकी वजह से इलारा कैपिटल को लगता है कि इस स्टॉक के अंदर आप जल्दी ही 850 रुपए तक के लेवल्स देख सकते हैं। अब मैं आपको दिखा रहा हूं, देखिए आज कंपनी के अंदर कैसा बिजनेस हुआ है। 667 रुपीस का लास्ट ट्रेडिंग प्राइस है, ऑलमोस्ट 669 पर ये हुआ है क्लोज, लेकिन इसका डे हाई अगर आप देखेंगे तो 705 रुपए का इसका आज का डे हाई है, यानी कि इस 4% की जो आपको तेजी दिखाई दे रही है इससे कहीं ज्यादा तेजी इस स्टॉक ने आज दिखाई है। 807 रुपए का इसका 1 फरवरी 2020 का 52 वीक हाई और तीन सौ बहत्तर रुपए का इसका 52 वीक लो जो 7 मई 2020 को इसने लगाया था। सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशंस देखिए, नौ लाख तिरासी हजार से ज्यादा शेयरों के अंदर क्वांटिटी ट्रेड हुई है, तीन लाख सत्ताईस हजार से ज्यादा शेयरों के अंदर डिलीवरी उठाई गई है और अप्रोक्सीमेटली 33% यहां पर आपको परसेंटेज ऑफ डिलीवरी आती हुई दिखाई देगी। चलिए अब चार्ट्स के ऊपर डिस्कस करते हैं। देखिए ये है intraday charts Birla corporation limited का। यहां सबसे पहले मैं टेक्निकल इंडिकेटर्स आपके सामने से हटा देता हूं। यहां पर देखिए आज देखने की कोशिश करेंगे किस तरीके से परफॉर्म किया है BIRLA CORPORATION ने। ये आज की कैंडल आपके सामने बनी है। देखिए इन्वर्टेड हैमर कैंडल की फॉर्मेशन यहां पर हुई है विद वेरी हाई वॉल्यूम्स। तो ये आपको आ, समझना होगा कि देखिए इसके अंदर आज एक गैप अप ओपनिंग हुई जस्ट because of results, और उसके बाद में जो हाई लगाया वो बहुत शानदार था, लेकिन ये स्टॉक प्राइस खिसक के नीचे की तरफ आ गया और इसने नीचे जहां पर ओपन हुआ था उसके थोड़ा सा ही ऊपर दी है क्लोजिंग। अब इसके अंदर ऑल ओवर अगर आप देखें तो प्रॉब्लम ये है इस स्टॉक के अंदर कि आप बहुत फ्रीक्वेंटली एंट्री एंड एग्जिट इसके अंदर नहीं ले सकते हैं क्योंकि वॉल्यूम्स बहुत कम रहते हैं, इसकी वजह से लिक्विडिटी का जो एक इशू है वो इसके साथ हमेशा बना रहता है। लेकिन ये स्टॉक देखिए क्लियर कट आपको दिखाई दे रहा होगा कि स्लो मोशन ही सही लेकिन बहुत अच्छा चार्ट पैटर्न इसने डेवलप किया है और higher highs and higher lows की इसने पूरी फॉर्मेशन कर रखी है। 200 दिन के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर ये इस वक्त ट्रेड हो रहा है, तो क्लियर इंडिकेशन है कि देखिए अप ट्रेंड के ऊपर ये स्टॉक चल रहा है। साथ ही में अभी एक कंसोलिडेशन की जो स्थिति यहां पर आ रही है उसका एक ब्रेकआउट आने के चांस बहुत अच्छे बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। हालांकि ये देखिए कल का क्या मूव होगा इसके बारे में कोई भी प्रिडिक्शन नहीं की जा सकती है क्योंकि अनसर्टेनिटीज अभी भी मार्केट से गई नहीं है।
आरएसआई की पोजीशन 63 पॉइंट्स के ऊपर यहाँ पर दिखा रहा है और इस हिसाब से ऐसा लग रहा है कि देखिए बहुत ही शानदार मोमेंटम इस स्टॉक ने पकड़ रखा है, क्योंकि जो डायरेक्शन है वो पॉजिटिव डाइवर्जेंस के साथ में यहाँ पर आरएसआई को दिखा रही है। एमएसीडी की बात करेंगे, वहां पर भी एक बुलिश क्रॉसओवर आपको दिखाई देगा। तो दोनों ही टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें यहां पर काफी अच्छा राइज इसके अंदर अभी भी इंडिकेट करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन वहीं अगर आप कैंडल को कंसीडर करते हैं जो कि एक इन्वर्टेड हैमर कैंडल है, और वो भी देखिए गैप अप ओपनिंग के बाद आइए तो यहां पर कैंडल ये इंडिकेट करती है कि हो सकता है जो इसका न्यूज थी वो डिस्काउंट हो चुकी है। और वापस से देखिए जब नया ट्रेडिंग सेशन आए उसके अंदर ये 50 दिन के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के आसपास ट्रेड होने लग जाए, जो बेसिकली इसने एक बहुत ही शानदार सपोर्ट ले रखा है। तो लॉन्ग टर्म के लिए मैं समझता हूं कि ये अगर 50 दिन के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के आसपास आपको मिलता है, यानी कि अगर ये आपको 630 से लेके 640 तक के बीच में अगर ये आपको मिल जाता है आने वाले कुछ ट्रेडिंग सेशन में, तो डेफिनेटली आप इसके अंदर लॉन्ग टर्म के लिए पोजीशंस बना सकते हैं। और अगर इकोनॉमी देखिए जिस फास्ट रिकवरी के साथ में हमारी इंडियन इकोनॉमी कामकाज करती हुई दिखाई दे रही है, एक साल आप इसके साथ रुके, ये स्टॉक आपको नौ सौ रुपए से लेके हजार रुपए तक के भी TARGETS दिखा सकता है। इतना पोटेंशियल इस स्टॉक के अंदर है एंड बिकॉज ऑफ डिमांड जो शानदार तरीके से यहां पर राइज होती जा रही है इंडियन मार्केट्स के अंदर। तो देखिए ये था एक और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का सजेशन मेरी तरफ से, आप इसको भी बिल्कुल कंसीडर कर सकते हैं। खुद की स्टडी जरूर करें, खुद की रिसर्च जरूर करें, टेक्निकली भी फंडामेंटली भी, और उसके बाद ही इसके अंदर कोई भी डिसीजन लें। मिलूंगा आपसे एक नए वीडियो में नए स्टॉक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू, जय हिंद।